Hello everyone, welcome to Pahal Academy. Pahal Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। हमारी जो अभी आर्थिक समीक्षा की जो क्लासेस चल रही हैं उसमें अभी हम कर रहे हैं आर्थिक समीक्षा के क्लासेस में आधारभूत संरचना का विकास, ठीक है ना। तो इससे पहले के जितने भी चैप्टर हो चुके हैं वो आप Pahal Academy के यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। काफ़ी सारी क्लासेज हो चुकी हैं। और जो भी राजस्थान की इकोनॉमिक से संबंधित जितने भी जो बेसिक है, चाहे वो सेवा क्षेत्र का हो, सेवा क्षेत्र का अभी आना बाकी है हमारा, ठीक है ना। सेवा क्षेत्र का हम कल क्लासेस लेंगे, उसमें की जाएगी सेवा क्षेत्र का। बाकी राजस्थान की अर्थव्यवस्था के जितने भी बेसिक है, चाहे वो कृषि क्षेत्र है, उद्योग है, या और भी जितने भी जो हो गया योजनाएं हो गई, चाहे वो कृषि से संबंधित हो, उद्योग से संबंधित हो, तो वो सब इससे पहले हम कर चुके हैं, ठीक है। और इस हिसाब से हमने किया है कि ताकि प्रीलिम्स और मेंस दोनों के हिसाब से आपको आ, काम में आ सके उसका। तो अभी हम चलिए कि राजस्थान के आधारभूत संरचना का विकास, ये जो हमारा टॉपिक है आज हम इसको पूरा कवर कर लेते हैं। ये छोटा टॉपिक था तो मैंने एक ही क्लास में इसको कंप्लीट करवाने की कोशिश की है, ठीक है ना। चलिए, राजस्थान की आधारभूत संरचना, आधारभूत संरचना आपको भी पता है कि आधारभूत संरचना में क्या क्या आता है। आधारभूत संरचना में जैसे हमें पता है कि ऊर्जा आती है, क्या आती है? ऊर्जा। परिवहन हमारा आधारभूत संरचना के अंतर्गत आता है, ठीक है। और क्या क्या आता है हमारा आधारभूत संरचना में? मेनते अगर देखें तो इसमें जो हमारा जो चैप्टर दिया हुआ है उसमें ऊर्जा, परिवहन और सड़क, ये तीन ही दिए हुए है, ठीक है ना। मेनली तो ऊर्जा और परिवहन के बारे में ही बताया गया है, ठीक है। परिवहन में रेल मार्ग कितने हैं राज्य में ये बताया गया है, राज्य में सड़कों की स्थिति क्या है ये बताया गया है। ऊर्जा के अंतर्गत ये बताया कि राजस्थान की जो कुल ऊर्जा कितनी है, यहाँ राज्य में अधिष्ठापित ऊर्जा वर्तमान में कितनी है, उसमें भी जो हमारी रिन्यूएबल एनर्जी है उसकी क्या स्थिति है, और यहाँ हमारी देखिए तो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी है उसमें हमारी क्या स्थिति है, तो ये सब का सब हमारी इसके अंतर्गत आती है, ठीक है ना। तो इसमें ये जो हमारा जो चैप्टर है इसमें आपको क्वेश्चन आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। दो या तीन क्वेश्चन इसमें आ, आ ही सकते हैं। या तो ये पूछा जा सकता है कि राज्य में ऊर्जा है उसकी अधिष्ठापित क्षमता कितनी है, ठीक है ना। तो एट परसेंट में राज्य में कितने ऊर्जा है उसका उत्पादन हो चुका, उत्पादन हो रहा है या अधिष्ठापित क्षमता कितनी है। तो यहाँ पे देखिए कि इकोनॉमिक सर्वे में 31 दिसंबर 2021 की स्थिति में डेट दी चुकी है कि दिसंबर 21 तक, तो आपका क्वेश्चन भी प्रीलिम्स में यही पूछा जाएगा कि दिसंबर 2021 तक राज्य में ऊर्जा की कुल अधिष्ठापित क्षमता कितनी थी, ठीक है ना। तो आपको पता होना चाहिए कि तेईस हजार तीन सौ इक्कीस।
23,321.40 मेगावाट। एग्जैक्ट डेटा और एग्जैक्ट डेटा आपको याद भी करना पड़ेगा, इस हिसाब से काम नहीं चलेगा कि भाई ठीक है हम तेईस हज़ार कर लेते हैं, तो उनका आरपीएससी का ये पता नहीं रहता कि हो सकता है तेईस हज़ार तीन सौ इक्कीस पूरा का पूरा एग्जैक्ट ही पूछ ले, तेईस हज़ार तीन सौ बीस इस हिसाब से भी पूछ सकता है, या हो सकता है कि थोड़ा डिफरेंस करके भी पूछ ले, ठीक है। पर आपको एग्जैक्ट डेटा पता होना चाहिए तेईस हज़ार तीन सौ इक्कीस पॉइंट चालीस मेगावाट। ये चालीस तो नहीं रखेंगे तो भी चल जाएगा, ठीक है। ये है राज्य की टोटल ऊर्जा, चाहे उसमें renewable energy non renewable energy दोनों इसके अंतर्गत शामिल है, ठीक है। अब इसमें बताया गया है कि सौर ऊर्जा, ये तो सौर ऊर्जा तो देख लीजिए कि आरपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन हो चुका है, चाहे वो प्रीलिम्स में हो मेंस में हो। मेंस में तो पक्का ही क्वेश्चन सौर ऊर्जा का या पवन ऊर्जा से पूछा जाएगा, या हो सकता है कि इस जो चैप्टर है हमारा उससे हमारा मेंस में लॉन्ग क्वेश्चन भी बन सकता है, ठीक है ना। कि राज्य के वर्तमान में ऊर्जा के क्षेत्र में राज्य की वर्तमान स्थिति क्या है, या नॉन रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ राजस्थान में कितनी संभावनाएं हैं, ठीक है ना। जैसे नॉन रिन्यूएबल सौर ऊर्जा आ गया हमारा, तो सौर ऊर्जा के अंतर्गत राज्य की 142 गीगावाट क्षमता है राजस्थान के अंतर्गत, मतलब टोटल हम इतना प्रोडक्शन कर सकते हैं। अगर हमारे सौर ऊर्जा के संयंत्र राज्य में अगर हम स्थापित कर दे तो 142 गीगावाट क्षमता है राजस्थान की कि वो सौर ऊर्जा का उत्पादन कर सकता है। और इससे टोटल इंडिया के नहीं बल्कि अगर हम अदर देशों में भी सप्लाई करना चाहिए तो सप्लाई कर सकते हैं। मतलब एक मात्र अगर राजस्थान में सौर ऊर्जा के संयंत्र अगर हम स्थापित कर सके तो हमारे संपूर्ण देश की जो ऊर्जा की जो आवश्यकता है उसको पूर्ण किया जा सकता है, ठीक है। अब वर्तमान इसके राज्य की इसमें संभावना तो इतनी है कि हम 142 गीगावाट की कर सकते हैं, हो सकता है ये प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। अब पर वर्तमान में उत्पादन कितना हो रहा है, अधिष्ठापित क्षमता कितनी है दिसंबर 21 तक, ये हमारी है 9228 मेगावाट की, ठीक है ना। कितनी, 9228 मेगावाट की। और वर्तमान में राजस्थान अगर देखें तो सौर ऊर्जा के उत्पादन में राजस्थान प्रथम स्थान पे आ गया है, ठीक है, ये भी पूछा जा सकता है भाई। तो वर्तमान में कितनी राज्य की सौर ऊर्जा की अधिष्ठापित क्षमता कितनी है, 9228 मेगावाट है हमारे राज्य की। ये सीधा सीधा पूछा जा सकता है, इनमें से कुछ भी पूछा जा सकता है। टोटल अधिष्ठापित क्षमता राज्य में ऊर्जा की कितनी है ये भी पूछी जा सकती है, राज्य में सौर ऊर्जा की कितनी है, पवन की कितनी है, बायोमास की कितनी है, अलग अलग से भी सबका पूछा जा सकता है, ठीक है। अब हम पवन ऊर्जा की बात करें तो आपको जैसे पता है ना कि पवन ऊर्जा के अंतर्गत राजस्थान में असीम संभावना है, ये भी मेंस में पूछा जा सकता है, तो आपको ये दोनों डेटा पता होना चाहिए। और एग्जैक्टली मैं तो कह रही हूँ दोनों डेटा के बजाय पूरे के पूरे डेटा आपको पता होना चाहिए कि राज्य में ऊर्जा के वर्तमान में ये स्थिति, अगर लॉन्ग क्वेश्चन आ गया तो वहां पे आपको लिखने के काम आएगा कि राज्य में ऊर्जा की वर्तमान स्थिति इतना मेगावाट का उत्पादन कर रहे हैं, राज्य में सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा की व्यापक संभावना है। अगर नॉन रिन्यूएबल पर अगर क्वेश्चन आ जाता है तो, रिन्यूएबल पे सॉरी, हम्म क्वेश्चन आ जाता है तो, ठीक है ना। तो उसमें वहां पे आपको पवन ऊर्जा के अगर, हाँ जैसे पीछे दो हजार हमारा जो मेंस का आरपीएससी का हुआ था उसमें सौर ऊर्जा पे हमारा क्वेश्चन जो फाइव मार्क्स था उसमें पूछा जा चुका है कि राज्य में सौर ऊर्जा के विकास की संभावना कितनी है, ठीक है ना। तो सौर ऊर्जा के विकास की संभावना तो आ चुकी है, तो वहां पे हो सकता है कि आरपीएससी के द्वारा अब जो क्वेश्चन पूछे कि वो पवन ऊर्जा में राज्य के विकास की संभावना कितनी है, क्यों सरकार के द्वारा जो विंड एंड हाइब्रिड पॉलिसी 2019 लेके आई है, तो उसके बाद सरकार पवन ऊर्जा के विकास पर भी ध्यान दे रही है, तो ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। क्षमता कितनी है, एक लाख सत्ताईस हजार सात सौ पचास मेगावाट की क्षमता है, मतलब इतना उत्पादन हम कर सकते हैं, ठीक है। एक लाख सत्ताईस हजार सात सौ पचास मेगावाट तक का उत्पादन हम कर सकते हैं। पर वर्तमान में कितनी है अधिष्ठापित क्षमता अगर देखें दिसंबर 21 तक है चार हजार तीन सौ अड़तीस मेगावाट। ये भाई सबके डेटा आप याद कर लो, चार हजार तीन सौ अड़तीस मेगावाट। ये देखिए सौर ऊर्जा लगभग इससे दुगुनी हो गई, ठीक है ना, नौ हजार के लगभग चली गई, ये चार हजार के, तो थोड़ा सा आपको आइडिया रहेगा कि सौर ऊर्जा इससे दुगुनी है तो ये नौ हजार हो गई, ये चार हजार तीन सौ अड़तीस मेगावाट है, ठीक है। बायोमास ऊर्जा की देखें तो बायोमास ऊर्जा किससे उत्पादित होती है? बायोमास आपको पता है कि कूड़ा करकट हो गया या फिर सरसों की तूड़ी होगी, जूली फ्लोरा हो गया, तो हमारा जो कृषि अवशेष है या फिर जो हमारी पशुधन से होने वाला जो अवशेष है तो उससे लेके हमारे बायोमास ऊर्जा का उत्पादन होता है, ठीक है ना। इसके अधिष्ठापित क्षमता अगर हम देखें तो दिसंबर 21 तक 120.45 मेगावाट है, हालांकि ये ज्यादा नहीं है, ठीक है ना। सरकार बढ़ावा दे रही है, सरकार वर्तमान में चाहती है कि वो भारत सरकार की योजना है, उसके तहत सरकार बढ़ावा देना चाहती है कि घर घर में जैसे बायोमास संयंत्र स्थापित कर ले तो हर घर में जैसे ऊर्जा की आवश्यकता है तो वो अपनी व्यक्तिगत स्तर पर भी उसको पूर्ण कर ले। तो इसके लिए सरकार ने एक सौ बीस पॉइंट पैंतालीस मेगावाट के वर्तमान में जो क्षमता है, हमारी उत्पादन क्षमता है, इसको बढ़ाने का प्रयास इसमें कर रही है, ठीक है ना। अगर हम सड़कों की देखें तो राज्य में सड़क की स्थिति क्या है, तो हालांकि ये हम आगे डिटेल में भी पढ़ेंगे, पर ये मोटा मोटा डेटा है जो आपको पता होना चाहिए, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, इनमें से कोई सा भी क्वेश्चन प्रीलिम्स में आ सकता है और मेंस में तो ये डेटा आपको लिखने के काम आएंगे वो अलग से है, ठीक है। सड़कों की अगर देखें तो कुल सड़कों की लंबाई राज्य में मार्च 2021 तक कितनी थी, दो लाख बहत्तर हजार nine five nine point two आठ किलोमीटर, ठीक है, दो पॉइंट बहत्तर लाख याद रखिए, ठीक है, किलोमीटर तक याद रखिए, दो पॉइंट बहत्तर इतना याद रखिए आप, ठीक है ना। कुल सड़कों की हमारी लंबाई है ये दो हजार। और सड़क का घनत्व कितना है ये भी पूछा जा सकता है, तो प्रति सौ वर्ग किलोमीटर पर हमारे देखें तो seven nine point seven six है, कितना, Seven nine point seven six kilometre. ये आपको भी पता है कि घनत्व प्रति सौ वर्ग किलोमीटर पर होता है, ठीक है ना। Seven nine point seven six kilometre. ये देखिए तो इंडिया के पर्सपेक्टिव में अगर हम देखें राजस्थान का तो ये काफी कम है, इंडिया का काफी ज्यादा आ जाता है, वो हम नेक्स्ट स्लाइड हम देख लेंगे, ठीक है। तो ये आ गया मोटा मोटा सिनेरियो हो गया कि राजस्थान में आधारभूत संरचना की क्या स्थिति है, ठीक है। ये आपको हर क्षेत्र में काम आएगा। अभी देखिए अधिष्ठापित क्षमता यहाँ पे दे रखी है कि राज्य के अधिष्ठापित क्षमता, जैसे अभी अभी हम की है हमने कि राज्य के वर्तमान में अधिष्ठापित क्षमता देखें कुल ऊर्जा के क्षेत्र में, चाहे वो रिन्यूएबल हो या नॉन रिन्यूएबल हो, तेईस हजार तीन सौ इक्कीस पॉइंट चालीस मेगावाट है, ठीक है ना। अब यहाँ हम मार्च 2021 तक राज्य की ऊर्जा की अधिष्ठापित क्षमता है इक्कीस हजार नाइन सेवन नाइन मेगावाट, ये मार्च के बता रहा है, ठीक है ना। बाई चांस जो हमारा इकोनॉमिक सर्वे है उसमें मार्च और दिसंबर दोनों की दी हुई है, तो मोस्ट चांस तो है कि दिसंबर 2021 की पूछी जाएगी, ठीक है ना। पर मार्च 2021 की अगर पूछ ले हमारे तो इक्कीस हजार नाइन सेवन नाइन मेगावाट इसकी हमारी हो गई, पर दिसंबर 2021 तक इसमें तेरह बयालीस मेगावाट क्षमता की वृद्धि हो गई। अब कहीं ये पूछ ले हमारा क्वेश्चन सीधा ये आने के बजाय कि राज्य में दिसंबर 21 तक अधिष्ठापित क्षमता के बजाय ये पूछ ले कि राज्य में मार्च से दिसंबर के बीच कितनी मेगावाट क्षमता में वृद्धि हुई, तो तेरह बयालीस मेगावाट है उसमें हमारी वृद्धि हुई। तो ये आंकड़ा भी आपको याद रहेगा। अगर ये आंकड़ा याद रह गया तो आपको इक्कीस हजार में तेरह बयालीस ऐड करके आप तेईस हजार तीन सौ इक्कीस आप कर सकते हो, ठीक है ना। पर मोस्ट तो आप यही रखिए कि तेईस हजार तीन सौ इक्कीस मेगावाट हमारी दिसंबर 2021 तक राजस्थान में कुल अधिष्ठापित क्षमता है। क्वेश्चन आने की संभावना प्रीलिम्स में इसकी ज्यादा है, ठीक है। अब ये एक बात मैं आपको बता दूं कि ये ऑथेंटिक डेटा नहीं है, मैंने मोटा-मोटा आइडिया से इसको निकालने की कोशिश की है, तो आप ये मत सोचिए कि ये ऑथेंटिक डाटा है। तो मैंने जो हमारे जो इकोनॉमिक सर्वे में राज्य की जो तापीय ऊर्जा दे रखी है, जल विद्युत या जितने भी दे रखी है, उनका डेटा निकालने की कोशिश की तो ये निकला। पर मैं नहीं कह रही कि ये ऑथेंटिक डेटा है, बस आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि राज्य में तापीय ऊर्जा से हमारी कितनी ऊर्जा आवश्यकता पूर्ण होती है, जल विद्युत से कितनी होती है, परमाणु ऊर्जा से कितनी होती है, सौर और पवन से कितनी होती है, ठीक है ना। पर ये मस, आ, मैं ये कोई दावा नहीं कर रही कि ऑथेंटिक डेटा है, ठीक है ना। तो मैंने ये निकालने की कोशिश कर रही है, हो सकता है कि मुझसे मिस्टेक भी हो सकती है, तो उसके लिए मैं पहले से ही आपसे क्षमा प्रार्थी हूँ। तो यहाँ पे जैसे मैं प्रीलिम्स में हमारे पहले एक क्वेश्चन आया था कि राजस्थान में तापीय ऊर्जा से राज्य में ऊर्जा आवश्यकता की पूर्ति तापीय ऊर्जा से कितना प्रतिशत होती है, तो ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। उसमें दिया हुआ है अस्सी परसेंट, नब्बे प्रतिशत, साठ परसेंट और चालीस परसेंट, इस प्रकार के ऑप्शन है, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने मोटा मोटा निकालने की कोशिश की तो अट्ठावन परसेंट हमारी तापीय से हो रही है। तो टोटल आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया आ जाएगा कि अगर साठ परसेंट के लगभग अगर हमारा आ रहा है तो ये आप ऑप्शन को टिक कर सकते हो, ठीक है ना। बाकी आप खुद अगर निकाल सके और निकाल के इसको कर सके तो बहुत ही अच्छी बात होगी। उसके बाद तापीय और जल विद्युत दोनों का अगर हम मिला के देखें तो 66 परसेंट होगी, ठीक है। कितना होगा? 66 परसेंट हमारा तापीय और जल विद्युत दोनों मिला के कर रही है, ठीक। परमाणु ऊर्जा देखिए तो परमाणु ऊर्जा हमारे राज्य में दो प्रतिशत परमाणु ऊर्जा जितने एक ही है हमारा रावताभाटा वाला जो आपको पता है, तो वो परमाणु ऊर्जा संयंत्र से दो प्रतिशत की हमारी जो हमारे राज्य की ऊर्जा आवश्यकता है उसकी पूर्ति दो प्रतिशत हो रही है, ठीक है। सौर ऊर्जा की देखें तो 9.97 परसेंट लगभग आपको आइडिया आ जाएगा कि राज्य में अगर सीधा सीधा अगर क्वेश्चन आए कि राज्य की दस प्रतिशत ऊर्जा आवश्यकता की पूर्ति सौर से होती है तो हाँ ये आपको आ, आपका हमारा जो स्टेटमेंट होगा वो करेक्ट होगा, ठीक है ना। पवन ऊर्जा की बात करें तो सत्रह प्रतिशत पवन ऊर्जा के और राज्य की ऊर्जा आवश्यकता की पूर्ति हो रही थी, ठीक है ना। पवन ऊर्जा ये कहीं ये कंफ्यूजन है आज कि राज्य में पवन ऊर्जा के उत्पादन तो कम ही है, तो हो सकता है कि भारत उसमें जो हमारा डेटा दिया था उसमें भारत सरकार के भी जो संयंत्र थे और राज्य सरकार के भी संयंत्र थे या अन्य राज्यों से भी राज्य की जो ऊर्जा आवश्यकता की पूर्ति हो रही थी वे सब के सब ऐसे मिक्सअप करके दिए हुए थे। तो ये कोई ऑथेंटिक डेटा नहीं है, बस मोटा मोटा आने के चांसेस हो यहाँ तो तापीय का है या सौर ऊर्जा का है। अगर आप खुद से निकाल के देख सके और इस डेटा को और भी करेक्ट कर सके तो बहुत अच्छा होगा, ठीक है ना। तो वर्तमान में तो याद रखें तेईस हजार तीन सौ इक्कीस मेगावाट, और ये आने का क्वेश्चन आने की संभावना है, तो अच्छी बात है कि आप इसको निकाल के खुद के स्तर पर करने की कोशिश कर लें। एक बार आगे चल लिया। ये हमारी सरकार की नई योजना है मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना। नाम से पता चल रहा है कि जो हमारे किसान मित्र है उनके ऊर्जा आवश्यकता को पूर्ण करने के लिए सरकार ने मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना शुरू की है, ठीक है ना। इसके आरंभ कब हुआ ये तो पूछा जा सकता है, सत्रह जुलाई 2021 को हुआ था। सत्रह जुलाई 2021 को कब आरंभ हुई? सत्रह जुलाई 2021 को मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना। नाम से किसान मित्र ऊर्जा योजना है तो आपको पता होना चाहिए कि हमारी जो मीटर्ड कृषि उपभोक्ता है, जिनके वो कृषि उपभोक्ता जिनके मीटर लगे हुए हैं, बिजली के मीटर लगे हुए हैं, तो सरकार ने क्या किया कि आपका जो बिजली का बिल आएगा उस पर सरकार के द्वारा कुछ आपको अनुदान प्रदान कर दिया जाएगा किसान मित्र के अंदर। तो मीटर्ड कृषि उपभोक्ता, ये वर्ड याद रखिए, मीटर कहीं साहब कृषि उपभोक्ता, सभी कृषि उपभोक्ता आ जाए या इस हिसाब से कुछ आ जाए, तो मीटर्ड कृषि उपभोक्ता है उनको बिजली के बिल पर प्रति माह है हजार रुपए और अधिकतम बारह हजार रुपए प्रतिवर्ष। अब देखिए भाई, ये दोनों ही पूछा जा सकता है कि प्रति माह हजार रुपए। अब कहीं अगर आपको स्टेटमेंट दिया ना और उसमें प्रतिवर्ष आ गया हजार रुपए तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है ना। ये प्रति माह है हजार रुपए, अधिकतम बारह महीने होते हैं तो बारह हजार रुपए प्रतिवर्ष हो गए, इसका अनुदान दिया जाएगा, ठीक है। इसके तहत आनुपातिक आधार पर बिजली बिल का साठ प्रतिशत अधिकतम हजार रुपए प्रति माह देगा। या तो वो ऐसे कहेंगे कि जितना भी आपका बिजली का बिल आया ना उसका हम साठ परसेंट आपको दे देंगे, और या फिर ऐसे कहेंगे कि आपको हजार रुपए पर मंथ दे देंगे, ठीक है ना, पर मंथ दे देंगे, ठीक है। तो इनमें जो भी अधिकतम होगा ना वो सरकार के द्वारा भुगतान कर दिया जाएगा। और एक बात यहाँ पे ध्यान रखिए कि केंद्र और राज्य सरकार के कर्मचारी एवं आयकरदाता कृषि उपभोक्ता अनुदान राशि के पात्र नहीं होंगे। ये देखिए नहीं होंगे, ठीक है ना। तो आयकरदाता जो कृषि उपभोक्ता वो इसके पात्र नहीं है। तो भाई साहब ये आ जाए आपके ऑप्शन में कि सभी जो कृषि उपभोक्ता है वो इसके जो पात्र है, योजना के पात्र है, तो वो स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा। मीटर्ड कृषि उपभोक्ता इसके पात्र है, पर आयकरदाता जो भी कृषि हमारे उपभोक्ता है वो इसके पात्र नहीं है, ठीक है। नोडल विभाग कौन होगा? ऊर्जा विभाग। यहाँ पे ये कंफ्यूजन पैदा किया जा सकता है कि नोडल विभाग कृषि विभाग होगा, यहाँ पे ऊर्जा विभाग है वो हमारा नोडल विभाग है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सत्रह जुलाई 2021 को शुरू किए मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करें हम अक्षय ऊर्जा की बात करें तो वर्तमान में जो है हमारा अक्षय ऊर्जा का, जैसे ही हमारा पर्यावरण प्रदूषण बढ़ता जा रहा है तो सबके सब हम चाहते हैं कि जो हमारी नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है उसकी तरफ हम बढ़ना चाहते हैं। तो नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत जैसे नाम से पता चल रहा है कि नवीकरणीय है, मतलब ये कभी खत्म नहीं होते भाई, नवीकरणीय नाम से ही पता चल रहा है ना, खत्म नहीं होते। खत्म नहीं होते तो कौन है? जैसे सौर ऊर्जा हो गई वो खत्म नहीं होती, पवन ऊर्जा है, पवन कभी चलती रहती है हमारी, शोर हमारा रहता ही है, ठीक है ना। पवन ऊर्जा होगी, बायोमास हो गई वो भी इसके अंतर्गत आ गई, ठीक है ना। ज्वारीय ऊर्जा भी इसके अंतर्गत आती है, क्यों ज्वारीय ऊर्जा जो ज्वार भाटा आता है ना समुद्र में, तो उससे जो उत्पन्न होती है तो वो ज्वारीय ऊर्जा होती है। भूतापीय ऊर्जा होगी, भूतापीय ऊर्जा जैसे हमारी जो पृथ्वी है उसके अंदर से ज्वालामुखी आदि से जो हो गर्मी होती है तो उससे जो आ, गीजर जो वगैरह बन जाते हैं, तो गीजर आदि से जो ऊर्जा का उत्पादन हम करते हैं तो उसको भूतापीय ऊर्जा कहते हैं। हालांकि इसके अभी कम संभावना हम, तो सौर और पवन की जो हमारी व्यापक संभावना है, तो हम चाहते हैं कि अब हम नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत की तरफ बढ़े, ताकि जो हमारे गैर नवीकरणीय स्रोत है ना, जैसे कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, इससे क्या है कार्बन का उत्सर्जन बहुत ज़्यादा होता है, उससे जलवायु का जो हमारा जलवायु परिवर्तन यहाँ कह कह दें जो सॉरी कार, जो कार्बन गैसें हैं ना हमारी का, कार्बन डाइऑक्साइड हो गई, तो वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, तो हम नवीकरणीय स्रोत की तरफ बढ़ते जा रही है, ठीक है ना। तो सरकारें भी प्रयास कर रही है और अभी पीछे से मैंने अभी बताया कि राजस्थान में तो उसकी व्यापक संभावना है। सौर ऊर्जा के अकेले सौर ऊर्जा के क्षेत्र में देखें तो 142 गीगावाट की संभावना है इसमें, ठीक है। तो सरकार ने क्या किया कि अक्षय ऊर्जा, इसको अक्षय ऊर्जा, इसे अक्षय ऊर्जा भी इसीलिए कहते हैं कि इस जिसका कभी क्षय नहीं होता। तो राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम लिमिटेड राज्य में गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों को ऊर्जा उत्पादन करने के लिए नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार की एक नोडल एजेंसी है। सरकार ने क्या किया, अब सरकार इसके लिए कोई तो संस्था गठित करेगी ना, तो सरकार ने क्या किया, राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम लिमिटेड की स्थापना कर दी, जो काम क्या करेगी, राजस्थान में अक्षय ऊर्जा, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा उसके उत्पादन को बढ़ावा देने की प्रमुख संस्था हमारे राज्य में है, ठीक है। ऊर्जा संरक्षण एवं ऊर्जा दक्षता को राज्य में प्रोत्साहित करने के लिए ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी राज्य की नामित नोडल एजेंसी है। ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, हालांकि इसमें कोई क्वेश्चन नहीं आएगा आपको, ये लिखने के ना कहीं लिखने के काम आएगा ना इसमें क्वेश्चन आएगा, ठीक है ना। अब ये देखिए कि राजस्थान में सौर ऊर्जा के उत्पादन की संभावना है। भाई ये का ये सेम का सेम क्वेश्चन हमारा, जैसे ये इसका इकोनॉमिक सर्वे में क्लियर दिया हुआ है कि राजस्थान में सौर ऊर्जा के उत्पादन की क्या संभावना है, और ये सेम का सेम हमारा क्वेश्चन उठा के सरकार ने जो आरपीएससी है उसने मेंस में पूछा है, ठीक है ना। प्रीलिम्स में तो इसके आने की संभावना ही रहती है, मेंस में ये क्वेश्चन फेवरेट क्वेश्चन हो गया आरपीएससी का, हो सकता है कि इसे अब के बाद लॉन्ग क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो लॉन्ग क्वेश्चन पे मैं आपको करवा दूंगी, हालांकि अभी हम इकोनॉमिक सर्वे कर रहे हैं तो वो कंप्लीट कर लेते हैं। तो राजस्थान में जैसे ये ऊर्जा से संबंधित है तो ये ज्योग्राफी में भी आता है, तो वहाँ पे भी ये क्वेश्चन आने की संभावना रहती है, ठीक है ना। तो नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार, अगर ये डेट ये लिखेंगे ना, वैसे तो हम सीधा भी लिख देते हैं कि राज्य में 142 गीगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन की क्षमता है, ठीक है, लिख देंगे डेटा पर। अगर ये लिखेंगे कि नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार है उसके अनुसार 142 गीगावाट सौर ऊर्जा के उत्पादन की क्षमता है राज्य में, तो हमारा जो आंसर होता है ना उसकी क्वालिटी इनहांस हो जाती है थोड़ी सी और अच्छा इफेक्ट पड़ता है इस पर। हम्म तो ये लिख दीजिए 142 गीगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन की क्षमता है राजस्थान में। ये जब से हम ये पढ़े जा रहे हैं, ये कोई नई बात नहीं है, ठीक है ना। राज्य में अधिकतम सौर विकिरण तीव्रता लगभग क्या है, छह सात किलोवाट प्रति घंटे वर्ग मीटर प्रतिदिन। ये भाई आपको याद में रखना पड़ता है, याद करना पड़ेगा आपको कि कितनी सौर विकिरण की तीव्रता कितनी है राज्य में। तो हमारा मरुस्थलीय राज्य है, हमें पता है, और हमारे यहाँ जैसे ये हमारा राजस्थान हो गया, और यहाँ से हमारी क्या निकलती है, कर्क रेखा निकलती है डूंगरपुर और बांसवाड़ा से, ठीक है ना। डूंगरपुर को लगभग थोड़ा बहुत टच करती है और बांसवाड़ा के लगभग एकदम मध्य से निकलती है, ये आप सबको पता है, है ना।
यहाँ पे, ठीक है। तो हम क्या है, कर्क रेखा जो हमारी है कर्क रेखा के उत्तर में है। तो यहाँ पे क्या है कि कर्क रेखा के उत्तर में होने के बावजूद भी क्या है, राजस्थान में अधिकतम सौर विकिरण तीव्रता लगभग छह सात किलोवाट घंटे वर्ग मीटर प्रतिदिन। लगभग ये नहीं है कि राजस्थान एकदम उसके भले वो भूमध्य रेखा के ऊपर स्थित नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी राजस्थान में इतने क्यों है कि बहुत सारे फैक्टर काम में कर जाते हैं। जैसे एक तो राजस्थान का मरुस्थलीय एरिया बहुत ज़्यादा है, दूसरा राजस्थान का मरुस्थलीय एरिया के बावजूद भी क्या है कि यहाँ पे अरावली इस प्रकार की सिचुएशन हमारे अरावली के कि यहाँ पे बारिश इतनी ज़्यादा नहीं होती है और बादल वगैरह नहीं होते हैं बहुत ज़्यादा राजस्थान में, तो अब मौसम जो हमारा क्या है साफ रहता है। तो सौर विकिरण है वो लगभग 325 हमारे जो दिवस है एक वर्ष में कहें तो 325 दिन हमारे राजस्थान में क्या है सौर्य ऊर्जा हमें प्राप्त होती है, ठीक है ना, प्राप्त होती है। और बहुत कम औसत वर्षा ये मैंने आपको बता ही दिया, और शुष्क मरुस्थल है। तो इन सब परिस्थितियों की वजह से राजस्थान में ऐसी एक ऐसी जो हमारी लैंड बन गई है राजस्थान, जहाँ पे सौर ऊर्जा के उत्पादन की व्यापक संभावना है 142 गीगावाट। पर अगर आप क्वेश्चन लिखे ना मेंस में तो ये सारे के सारे आपको पॉइंट लिखने पड़ेंगे, ठीक है। One two three four and five, five marks में आया था, फाइव के फाइव टॉपिक हमने दे दिए, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हमारे होते हैं कि इसमें चार मार्क्स हमें दे दे, ठीक है ना। और जितने पॉइंट में लिखेंगे उतना फ़ायदा तो होता ही है। ये तो हम सबके जितने भी टॉपर्स हैं वो सब ये कहते हैं कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट में लिखो, पॉइंट में लिखो, तो पॉइंट में हमें पाँच पॉइंट हमें मिल गए, ये लिखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब ये कुछ प्रीलिम्स के फैक्टर आ गए हमारे। भड़ला सोलर पार्क कहाँ है? जोधपुर में है हमारा भड़ला सोलर पार्क। पहली बात तो हमें ये पता होना चाहिए। दूसरा बाईस पैंतालीस मेगावाट का ये भी पूछा जा सकता है। रीजन क्या है कि ये प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर पार्क है, ठीक है ना। प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर पार्क होने के कारण ये कहाँ, ये भी पूछा जा सकता है कि भड़ला सोलर पार्क कहाँ है राजस्थान में, ये भी पूछा जा सकता है कि भड़ला सोलर पार्क है उसकी क्षमता कितनी है, तो बाईस पैंतालीस मेगावाट इसकी क्षमता है, प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर पार्क है। या ये भी पूछ लो सीधा सीधा कि प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर पार्क कौन सा है, भड़ला हो गया, फलोदी हो गया, नोक हो गया, तो ये ऑप्शन भी दिया जा सकता है। तो ये तो खैर बहुत इजी क्वेश्चन हो गया कि भड़ला है, ठीक है। पर बाईस पैंतालीस मेगावाट इसकी क्षमता ये आपको याद में रखना है, क्योंकि अगर राजस्थान में सौर ऊर्जा की स्थिति पर अगर क्वेश्चन भी आता है, मेंस में आता है, तो वहां पे भी ये लिखने का काम आएगा, ठीक है। दूसरा फलोदी पोकरण सोलर पार्क हमारा जैसलमेर में हम ये सात सौ पचास मेगावाट का है, पर है कहाँ? फलोदी पोकरण, पोकरण नाम से तो और फलोदी पोकरण नाम से ही जैसलमेर का पता चल जाता है, ठीक है। नोक सोलर पार्क कहाँ पे है? जैसलमेर में। एक तो नोक है और एक नोखा है। नोखा तो बीकानेर में पड़ता है, नोक है ना वो जैसलमेर में, ठीक है। ये 925 मेगावाट क्षमता के साथ प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा सोलर पार्क है, ठीक है। कितना? दूसरा सबसे बड़ा। यह Rajasthan renewable energy corporation limited है ना, उसके द्वारा शुरू किया जा रहा है, ठीक है, Rajasthan renewable energy corporation limited के द्वारा, ठीक है। और एक बात मैं आपको बता दूं कि जो भी जब भी आप इस चैप्टर को पढ़ें, मोस्टली तो मैंने जो प्रीलिम्स के हिसाब से कवर करवा दिया, पर जो हमारा पीपीपी मॉडल आता है ना, इकोनॉमिक सर्वे इकोनॉमी में मेंस में लिखा हुआ है, मेंस का टॉपिक है पीपीपी, वहां पे पीपीपी के अंडर कौन कौन से प्रोजेक्ट चल रहे हैं, तो अब हमें पता होना चाहिए कि पीपी के पीपीपी के अंतर्गत एक तो रोड से रिलेटेड जितने भी चल रहे हैं ना वो पीपी के पीपीपी के अंतर्गत है, एक एनर्जी से रिलेटेड, एनर्जी से रिलेटेड, ठीक है ना, वो भी इसी के अंतर्गत चल रहे हैं। तो ये दो जब पढ़े ना, रोड भी पढ़े आप और एनर्जी का चैप्टर पढ़े ना, तो ये भी माइंड में रखिए कि जो हमारा सार्वजनिक जो है ना, इससे ये पीपीपी वाला जो हमारा चैप्टर है वो भी इसके साथ कवर हो सकता है, तो इंटरलिंक करके इसको पढ़ना होता है हमें। अब इसके साथ ही सौर ऊर्जा नीति है, ये भी पूछा जा सकता है। सौर ऊर्जा नीति के अंतर्गत हाल ही में राज्य सरकार ने, जैसे मैंने क्वेश्चन बनाने की कोशिश की है कि क्वेश्चन ये आ सकता है कि वर्ष 2024 तक प्रदेश में सौर ऊर्जा उत्पादन का कितना लक्ष्य रखा है, तो एक तो आपको पता होना चाहिए कि सरकार ने लक्ष्य कितने वर्ष तक निर्धारित किया है, 2024 तक का लक्ष्य निर्धारित किया है, ठीक है ना। और कितने मेगावाट की रखा है तो ये हमें पता होना चाहिए, सरकार ने तीस हजार मेगावाट सौर ऊर्जा का उत्पादन हम कर लेंगे 2024 तक, सरकार का 24-25 तक, ऐसे भी पूछा जाए, 24-25 भी कह दें या 24 कह दें तो एक ही बात है, ठीक है ना। तो सरकार का तीस हजार मेगावाट का है, 2024-25 तक प्रदेश के लिए तीस हजार यहाँ पे ऐसे लगा दीजिए मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन का सरकार का लक्ष्य और पिचहत्तर सौ मेगावाट पवन ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य सरकार ने इसके अंतर्गत निर्धारित किया। हो सकता है कि सौर ऊर्जा नीति 2019 है, ये भी हमसे दो नंबर में या पांच नंबर में मेंस में पूछा जा सकता है। तो एक तो आपको वर्ष पता होना चाहिए कि सरकार ने 2024-25 तक रखा है, कितना तेईस हजार मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य रखा है और पिचहत्तर सौ मेगावाट पवन ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य सरकार ने रखा है, ठीक है ना। अब पवन ऊर्जा की राज्य में स्थिति आगे, सौर ऊर्जा के मामले में तो जैसे हमने डिटेल से बात कर ली, पवन ऊर्जा की देखिए तो राज्य में पवन ऊर्जा की ये तो हमने बता ही दिया था, पर ये लिखना जरूरी है कि 120 मीटर हब की ऊंचाई पर पवन ऊर्जा की कुल अधिस्थापित क्षमता एक लाख सत्ताईस हजार सात सौ पचास मेगावाट है। पहले स्लाइड में हमने पढ़ लिया था कि एक लाख सत्ताईस हजार सात सौ पचास मेगावाट है, पर कितने, ये तो होती है ना कि सरकार एक ऊंचाई डिसाइड कर देती है कि 120 मीटर हब के ऊंचाई पर राज्य में ये स्थिति है, ठीक है ना। राज्य में दिसंबर 2020 तक पवन ऊर्जा की अधिष्ठापित क्षमता, ये भी हम पहले स्लाइड में कर सके हैं, तियालीस हजार चार हजार तीन सौ अड़तीस मेगावाट है दिसंबर 2020 तक। दिसंबर 20 तक लिखा है क्या, दिसंबर 21 है कि 20, सॉरी ये टाइपिंग मिस्टेक हो सकता है, दिसंबर 21 तक है। हम्म Rajasthan wind and hybrid energy policy 2019 की है, एक तो ये पता होना चाहिए, पर आई कब ये भी पता होना चाहिए हमें कि 18 दिसंबर 2019 को आई थी। कब? 18 दिसंबर 2019 को आई थी Rajasthan wind and hybrid energy policy. 2019 के हमारी सौर, सौर ऊर्जा पॉलिसी है और 2019 के wind and hybrid energy policy है, ठीक है ना। तो पवन ऊर्जा की राजस्थान में एक तो 20 मीटर की ऊंचाई पर ये टॉपिक लिखना है। दूसरा ये बताना हमें कि जो अरावली के जो गेप है ना, वहाँ पे राज्य में अरावली में गेप है, वहाँ पे राज्य में व्यापक संभावना है कि इसका उत्पादन हो, ठीक है ना, पवन ऊर्जा का उत्पादन। तीसरा अगर हम टॉपिक देखें तो जो हमारा मरु क्षेत्र है, मरु क्षेत्र की जो खाली भूमि है वहाँ पे क्या खाली, एक तो क्या जो हमारे अरावली में जो गेप होते हैं ना, दर्रे होते हैं जिनको कहते हैं, तो उन गेप में क्या है, पवन का जो प्रवाह होता है वो तीव्र गति से होता है, तो वहाँ पे एक तो इन जो हमारी पवन ऊर्जा उसका उत्पादन कर सकते हैं। दूसरा हमारा मरु क्षेत्र की जो खाली भूमि है, तो आपको पता है कि अगर खाली भूमि होती है तो उस पर पवन का प्रवाह अधिक तीव्र गति से प्रभाव पड़ता है, तो वहाँ पे भी पवन ऊर्जा का उत्पादन हम कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये तीन हम लगा सकते हैं और एक ये लगा सकते हैं कि राज्य में 120 मीटर हब की ऊंचाई पर पवन ऊर्जा की हमारी क्षमता एक लाख सत्ताईस हजार सात सौ पचास मेगावाट है। ये मेंस के हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ। अब बायोमास एनर्जी, बायोमास एनर्जी के हालांकि राजस्थान एक कृषि प्रधान राज्य है तो व्यापक संभावना है कि यहाँ पे कृषि अवशेष काफ़ी बचते हैं और पशुपालन उद्योग भी काफ़ी विकसित है राज्य में, तो पशुपालन का भी जो हमारे अवशेष बचते हैं उससे भी हम बायोमास एनर्जी का उत्पादन कर सकते हैं, ठीक है ना। मुख्य अवशेष क्या है? सरसों की तूड़ी और जूली फ्लोरा। सरसों की तूड़ी और जूली फ्लोरा ये कृषि अवशेष है काफी, तो उससे राज्य में दिसंबर 21 तक 120.45 मेगावाट, कोई खास ज्यादा नहीं है, हालांकि इसको विकास को बढ़ावा दिया जा सकता है, पर अभी वर्तमान में देखें तो 120.45 मेगावाट क्षमता के 13 बायोमास संयंत्र है जो ऊर्जा संयंत्र स्थापित हो चुके हैं, और इन 13 है ना, इनमें भी दो है अभी जो चालू अवस्था में नहीं है, ठीक है ना, बंद पड़े हैं। तो वैसे तो आपको तेरह लगाने पड़ेंगे, तेरह बायोमास संयंत्र स्थापित हो चुके हैं, हालांकि बंद पड़े चालू अवस्था में है नहीं, वो अलग बात हो जाती है। कितना? 120.45 मेगावाट का। ऊर्जा संरक्षण दिवस हम कब मनाते हैं? चौदह दिसंबर को। भाई कहते हैं ना कि भाई आ, ये तो हमारे घर में भी पापा भी कहते हैं कि जब भी बाहर जाओ लाइट जितनी भी है बिजली पंखे सब बंद करके जाओ, ठीक है ना। तो ऊर्जा है उसका संरक्षण को बढ़ावा देना, न केवल उत्पादन करना बल्कि जो हमारी उत्पादित ऊर्जा है उसका उपभोग भी इस प्रकार से हमें करना है कि उसको संरक्षित किया जा सके, ठीक है ना। तो चौदह दिसंबर को हम ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाते हैं अपना। राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम को ब्यूरो ऑफ एफिशिएंसी के द्वारा स्टेट परफॉर्मेंस श्रेणी में नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड में द्वितीय श्रेणी में पुरस्कार किया गया। किसके द्वारा? राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम को किया है।
ठीक है, वैसे ही पूछे जाने वाला क्वेश्चन तो नहीं है, फिर भी बाई चांस अगर पूछ ही ले, कभी कभी आरपीएससी का मन होता है कि ऐसे बकवास से क्वेश्चन बनाती है जो हमको लगता है कि भाई इस प्रकार के तो नहीं आएंगे और हम कवर नहीं करते उनको वही पूछ लेती है, ठीक है। पर द्वितीय श्रेणी का अवार्ड दिया नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड 2021 में किसको? राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम को, ठीक है। अब राज्य में सड़कों की स्थिति ये मेंस में पूछा जा सकता है, फाइव मार्क्स में तो पक्का ही आने के चांसेस रहते हैं इसके, ठीक है ना। राज्य में सड़कों की स्थिति क्या है, और इसके वैसे तो नहीं पूछा जाएगा, ये जरूर पूछ सकता है प्रीलिम्स में कि राज्य में वर्तमान में सड़कों की कुल लंबाई कितनी है, तो दो लाख बहत्तर हजार नौ सौ उनसठ पॉइंट अट्ठाईस किलोमीटर हो गई है, ठीक है ना। पर आपको अगर मेंस में क्वेश्चन लिखना है तो आपको यहाँ से शुरू करना है नाइन फोर नाइन में राज्य में वर्ष उन्नीस सौ उनचास में क्या स्थिति थी राज्य की, सड़कों की लंबाई देखें तो सिर्फ हमारे तेरह हजार पाँच सौ तिरपन किलोमीटर ही सड़कें थी, ठीक है ना, तेरह हजार पाँच सौ तिरपन किलोमीटर ही थी। वर्तमान में देखिए तो वर्तमान में मार्च तक की दी हुई है, मार्च इक्कीस तक की दी हुई है, वहां बढ़ के दो लाख बहत्तर हजार नौ सौ उनसठ पॉइंट अट्ठाईस किलोमीटर हो गए। सड़क घनत्व कितना है राज्य का, ये भी पूछा जा सकता है प्रीलिम्स में, seven nine point seven six kilometre प्रति सौ वर्ग किलोमीटर पर है हमारा, ठीक है ना। पर राष्ट्रीय सड़क घनत्व देखें एक सौ इकसठ पॉइंट इकहत्तर है, उसकी तुलना में राज्य का घनत्व कितना कम है ये आप भी आइडिया लगा सकते हैं, ठीक है ना। अगर मेंस में लिखे ना तो आपको ये तो लिखना है ही, यहाँ पे लिखेंगे कि राज्य में सड़क घनत्व seven nine point seven six kilometre है, जो राष्ट्रीय सड़क घनत्व एक सौ इकसठ पॉइंट इकहत्तर किलोमीटर से बहुत कम है, ठीक है। ये स्टेटमेंट आपको लिखना है। प्रथम चरण में 2011 की जनगणना के अनुसार 500 या अधिक आबादी के 330 गांव को सड़कों से जोड़ने का कार्य प्रगति पे है। अगले पांच वर्षों में प्रत्येक ग्राम पंचायत में वॉल टू वॉल, अब ये वॉल टू वॉल विकास पथ पे हमसे पूछा जा सकता है कि वॉल टू वॉल विकास पथ है का क्या उद्देश्य है, तो प्रत्येक जो ग्राम पंचायत है ना, प्रत्येक ग्राम पंचायत हमारा हर गांव में ग्राम पंचायत, तो उसको सड़कों से जोड़ना है, ठीक है ना, पक्के सड़कों से जोड़ना है। ये वॉल टू वॉल विकास पथ का निर्माण करेंगे। एक सौ इकसठ ग्राम पंचायतों में ये कार्य पूर्ण हो चुका है, ठीक है ना। तो आपको अगर राज्य में सड़कों की स्थिति लिखनी है, हालांकि ये, ये इस प्रकार के फैक्टर है ना, ये प्रीलिम्स में नहीं पूछा जाएगा, ये भी नहीं पूछा जाएगा। हाँ, ये जरूर पूछ सकते हैं कि वॉल टू वॉल विकास पथ का उद्देश्य क्या है, तो प्रत्येक ग्राम पंचायत है उसको मुख्य सड़क से जोड़ना इसका उद्देश्य है, ठीक है ना। ये डेटा आपको ये पूछा जा सकता है प्रीलिम्स में, और एक ये पूछा जा सकता है। बाकी का जो भी डेटा है वो आपको मेंस में लिखने के काम में आएगा, ठीक है। तो ये आप देख लीजिए।
अब 2021-22 के बजट के अनुसार प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में आपको जब राज्य में कहते हैं ना सड़कों की स्थिति, तो आपको थोड़ा सा वो ये भी लगाने के काम आएगा कि प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में पाँच करोड़ की लागत से मिसिंग लिंक और नॉन पिचेबल सड़कों का निर्माण करते हैं। कहीं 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 होता है ना कि हमारी नॉन पिचेबल सड़कें सड़कों के बीच गड्ढे बहुत हो जाते हैं भाई, तो गड्ढे, उन गड्ढों को भरने के लिए सरकार ने क्या किया कि प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में पाँच करोड़ तक दे दिया। तो मिसिंग लिंक है तो मतलब मान लीजिए कि कोई सड़क है जो मुख्य सड़क से नहीं जुड़ रही है, इस, इस प्रकार की स्थिति है, तो सरकार ने क्या है कि बीच का जो आ, जैसे ग्रामीण सड़क और मुख्य सड़क को जोड़ने के लिए बीच में एक करोड़ का निर्माण करवा दिया, ठीक है। ये डेटा दिया हुआ है कि राष्ट्रीय राजमार्ग राज्य में कितने हैं, तो ये आपसे प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है दस हजार छह सौ अट्ठारह, ठीक है, ये किलोमीटर में है, ठीक। राज्य राजमार्ग कितने हैं? पंद्रह हजार पाँच सौ चौवालीस। ये राष्ट्रीय राजमार्ग से ज़्यादा हमारे राजस्थान में राज्य राजमार्ग है, ये स्टेटमेंट भी पूछा जा सकता है, तो हाँ बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट होगा। पंद्रह हजार किलोमीटर के हमारे जो राज्य राजमार्ग है और राष्ट्रीय राजमार्ग की बात करें तो दस हजार है, ठीक है। मुख्य जिला सड़क कितनी है और अन्य जिला सड़क कितनी है? ज़्यादा, सबसे ज़्यादा हमारी जो है ग्रामीण सड़कें हैं। ये तो आ जाएगा मोटा मोटा अट्ठा में पता होगा अगर ये स्टेटमेंट आ जाए कि राज्य में जो राष्ट्रीय राजमार्ग से ज़्यादा ग्रामीण सड़कें हैं, तो हाँ ये तो सोचने की बात है कि कितने सारे गांव हैं तो सबको कनेक्ट करने के लिए ग्रामीण सड़कें तो होगी ही, तो ग्रामीण सड़कें यहाँ पे ज़्यादा है बजाय राष्ट्रीय और राज्य मार्ग के, ठीक है ना, मुख्य जिला सड़क से भी ज़्यादा है, ठीक है। उसके बाद राज्य राजमार्ग आएगा और उसके बाद राष्ट्रीय राजमार्ग है। राष्ट्रीय राजमार्ग दस हज़ार छः सौ अठारह है, मेनली ये भी पूछा जा सकता है। अब राजस्थान राज्य राजमार्ग निवेश कार्यक्रम, ये आरपीएससी ये जो मेंस में आने की संभावना है इसका कि जो हमारी बाह्य सहायतित परियोजना कौन सी है, तो इस पे मेंस में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हो सकता है कि पाँच में दो में लॉन्ग कोई सा क्वेश्चन पूछ सकती है, पर यहाँ पे अगर बाई चांस प्रीलिम्स में आपको पूछ ले कि राजस्थान राज्य राजमार्ग निवेश कार्यक्रम किसके द्वारा वित्त पोषित है, तो आपको पता होना चाहिए कि एशियन विकास बैंक एडीबी है ना, उसके द्वारा वित्त पोषित है। और इसकी परियोजना की अवधि कितनी है? 2017 से शुरू होकर दिसंबर 2022 तक है इसकी, लगभग अब तो पूर्ण हो चुकी होगी, दिसंबर 22 तक भी आने की है। तो एडीबी के द्वारा वित्त पोषित राजस्थान राजमार्ग निवेश कार्यक्रम, निवेश कार्यक्रम है, याद रखिए ना, ठीक है। निवेश कार्यक्रम चाहे वो ट्रेंस वन है या ट्रेंस टू है, ठीक है। ट्रेंस टू की अवधि 2024 तक है, हालांकि अवधि इसके कोई नहीं पूछेगा, मेंस में लिखने के काम आ जाएगी, पर ये भी एडीबी के द्वारा वित्त पोषित है। एशियन विकास बैंक को एडीबी बोलते हैं, ठीक है ना, एशियन डेवलपमेंट बैंक है। राजस्थान राज्य राजमार्ग निवेश कार्यक्रम और राजस्थान राज्य राजमार्ग विकास कार्यक्रम, यहाँ पे विकास कार्यक्रम है, यहाँ पे निवेश कार्यक्रम है, यहाँ पे विकास कार्यक्रम है। ध्यान दीजिए ये विश्व बैंक द्वारा वित्त पोषित है, ये 2024 तक है। तो कहीं विकास और निवेश में कंफ्यूजन नहीं होना, निवेश तो एडीबी के द्वारा किया गया है और राजस्थान राज्य राजमार्ग विकास कार्यक्रम है वो वर्ल्ड बैंक के द्वारा है।
वैसे डेवलपमेंट वर्ड आते ही आपको पता होना चाहिए कि अगर आपने जो अगर वर्ल्ड बैंक से रिलेटेड अगर कुछ भी पढ़ा है तो आपको पता होना चाहिए कि वर्ल्ड बैंक का जो डेवलपमेंट का काम करता है कहीं पे भी है, तो इसको अगर आपको बाई चांस कंफ्यूजन ना हो तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि वर्ल्ड बैंक है तो वो तो विकास का ही काम करेगा, निवेश का काम हमारा एडीबी करेगा। राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम, अब पथ परिवहन निगम 1 अक्टूबर उन्नीस सौ चौंसठ को स्थापित है, ये पूछा जा सकता है। बाकी इसके पूछे जाने के जमाना बहुत ही ना तो प्रीलिम्स में पूछा जाएगा ना मेंस में पूछा जाएगा। 1 अक्टूबर चौंसठ को स्थापित है राजस्थान पथ परिवहन निगम, आपको इतना याद रखना है। सड़क परिवहन निगम अधिनियम 1950 के तहत है, ये भी थोड़ी जानकारी के लिए है, बाकी ये नहीं भी रखेंगे तो भी कोई जरूरी नहीं। रेल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है? तो सड़कों की लंबाई पूछे जाने की संभावना है, पर बाई चांस पूछ ले अगर आपको आ, राज्य में परिवहन की स्थिति भी आ जाए तो वहां पे सिर्फ सड़क से काम नहीं चलेगा, वहां पे आपको सड़क प्लस रेल प्लस हवाई मार्ग सब लिखना होगा, ठीक है ना। तो राज्य में रेल मार्ग की कुल लंबाई देखें तो पाँच हज़ार नौ सौ अठानवे किलोमीटर है, मार्च 2020 तक की दी हुई है, ठीक है। भारत के रेल मार्ग का आठ पॉइंट आठ तीन प्रतिशत, अगर इतना सा डाटा लिख देंगे ना मेंस में तो वो भी काम आ जाएगा कि राजस्थान में जो रेल है वो भारत के रेल मार्ग का आठ पॉइंट आठ तीन प्रतिशत है, तो वो ही काफी होगा, ठीक है। चाहे ये नाम भी लिखे ना तो भी चल जाएगा, है ना। तो ये भारत के रेल मार्ग का आठ पॉइंट, हालांकि ये याद तो कर ही लीजिए, प्रीलिम्स में आ सकता है कहीं है तो पाँच हज़ार नौ सौ अट्ठानवे किलोमीटर कहीं हम यही छोटे रही प्रीलिम्स से पूछ लें तो आरपीसी तो ऐसा है कि जैसे हमें पता है कि इकोनॉमिक सर्वे में कम से कम पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, तो इकोनॉमिक सर्वे वाली चीज़ें तो इतना हम याद कर ही सकते हैं कि पंद्रह क्वेश्चन तो हमारे करेक्ट हो जाएं। और एक हमारा जो करंट अफेयर है ना, करंट अफेयर, इसके भी लगभग पंद्रह क्वेश्चन आते हैं। हालांकि एग्जैक्ट हम नहीं बता सकते कि पंद्रह आएंगे कि बीस आएंगे, पर पंद्रह का रेशो तो रहता ही है। तो पंद्रह ये पंद्रह ये अगर दोनों को तैयार करें ना हम तो तीस हमारे क्वेश्चन तैयार हो सकते हैं, ठीक है ना। तो एग्जैक्ट इसमें तो ना छोड़े तो ही भला है हमारा कि पाँच हज़ार नौ सौ अठानवे किलोमीटर मार्च 2020 तक भारत के रेल मार्ग का कितना प्रतिशत है ये भी पूछ रहे तो आठ पॉइंट आठ तीन प्रतिशत है। नहीं तो मेंस में ये की बात है ना, मेंस में याद नहीं करना पड़ेगा आपको, यहीं पे याद कर लेंगे तो। हाँ चलिए गाइस, आज का हमारा सेशन यहीं खत्म होता है। Thank you so much for watching my video. चलिए हम नेक्स्ट सेशन में मैं सेवा क्षेत्र लेके आऊँगी। राज्य का अभी उद्योग और कृषि क्षेत्र तो हो चुका है, सेवा क्षेत्र हमारा इसका नेक्स्ट चैप्टर है, वो हम कंटिन्यू चल रहे हैं ताकि जो इकोनॉमिक सर्वे की आपको कंटिन्यू अगर क्लासेस मिलेगी तो आपको याद करने में आसानी रहेगी, ठीक है। Thank you, thank you so much.